हेलो गाईज, जैसा कि आपको पता है कि मैं ऐसे विडियो लाता रहता हूँ जिसके अंदर मैं इस कैमर्स का नाम रिविल करता हूँ अगर आप माल लो कि किसी के सर्विस लेने वाले हैं उसका नाम आप यूटुब पर साच करते हैं तो यूटुब पर आपको मेरा रिव्यू मिल जाए ताकि आपको सच बता लग पाए कि सच क्या है एक तो भाहर ट्रेडिंग यात्रा दूसरा है ऑप्शन ग्यान ये दो नाम ऐसे हैं इनकी शिकायते बहुत सारी आई भी हैं मिले यूटुब कमेंट्स में इनके नाम भड़े पड़े हैं कि बाहर ट्रेडिंग यातरा और ऑप्शन ग्यान इन दोनों ने मिलके काफी लोगों का कैपिटल जीरो किया है टिप्सन कॉल देते हैं एकाउन हेल लिंग करते हैं दोनों ही चीजों में पबलिक का नुक्सान मैंने रिशर्च करने शुरू करी जिन सब्सक्राइबर का लॉस हुआ था मैंने उनसे फोन नमर मांगा कि भईया बाहरा ट्रेडिंग यातरा और ऑप्शन ग्यान वालों का नंबर दो और साथ में टेलिगाम चैनल जिसके थूरे काम करते हैं मैं को इसका लिंक भी दो तो मैंने कहा कि लिंक शेर नहीं कर पा रहे हैं किसी का भी क्योंकि ये प्राइवेट चैनल है अब मुझे लगा कि इतना अचंबा हुआ कि इतने फेमस चैनल है तो ये प्राइवेट चैनल क्यों बना कर रखें मैं इनका पब्लिक होना चाहिए जैसे कि मेरा पब्लिक है या ज सीन करके मेना कोहीं नहीं किया जा रहा था मैंने कॉल भी किया कॉल इसीव नहीं कर पाया मैंना response नहीं आपाया okay कोई नही भीुए बहुत की नहीं कूछ किया नाम दिख पा रहे थे वो पब्लिक चैनल थे दोनों के ही बाद ट्रेडिंग यात्रा और ऑप्शन ग्यान साथ में जो उसके अंदर कॉंटेक्ट नंबर दियावा था वो भी अलग था जो कि मैं सब्सक्राइबर ने दिया था वो अलग था और जो मैं ने फ्रोड किया है जिनका फ्रोड किया है उनका पैसा वापिस कर दो मäना आपके एगेंट्स विडियो तो उन्होंने का कि यह phone number किसी और का है, यह phone number उनके कभी telegram channel पे था ही नहीं, चाहिए आप check कर लो, मैंने check किया, cross check किया, वो number कभी उनके telegram channel पे upload हुआ ही नहीं, तो बात में को सच्छा ही तो लगी मुझे, कि शहर हो सकता है कि दूसरा बंदा कोई इनके नाम से कर रहा कि उनके कोई response नहीं आ रहा है, पुलिस वारे सुनते नहीं है और यह fraud वाले भी उनके सुनते नहीं है, तो श्लिए हम अपना काम कर रहा है, उनको अपना काम करने दे रहे है, तो मैंने का यह तो घरद बात है, कि कि आप campaign नहीं कर रहे हैं, तो कह रहा है भईया, माफ करो इन से यह साबित नहीं होता है कि यह जन्मन है और आपका प्रॉफिट करवा के देंगे कभी आज वीडियो देखने के बाद भग जाओं के पास कि हाँ जी लाओ अपना पेमेंट नंबर दो पेमेंट कर देता हूं और यह लो मेरा अकाउंट आप प्रॉफिट कर दो सके नहीं मैं कोई भी हो एकाउंट हैलिंग वाला या टिप्सन कॉल वाला सब के खिलाफ हूं जो मैं हर वीडियो के अंदर बात बताता हूं वही अब भी बताऊंगा फिर से बता रहा हूं कि भीया पैसा बहुत मुश्किल से आता है ट्रेडिंग करना आसान बिल्कु नहीं है ट्रेडिंग के पॉस्ट देखके आपको मस मन ये करता है कि मेरा भी ऐसा पॉस्ट हिए घृता है मौई आप से यह कहना चालता हूं प्रेडिंग सबसे मुश्किल पॉफेशनल में से एक है अगर आप डॉक्टर करते हो इंजिनिंग करते हो करते सब के अंदर आपको 5-6 सा का अपना struggle करना पड़ता है उस struggle में 10 में से 5 लोग काम्याव रहते हैं जो struggle जहल जाते हैं बागी की लोग एंजल वन एलाइस विलो फायर्स कोई से भी खोलोगे उसके अंदर एक बात लिखी भी आती है कि भाईया दस में से केवल एक बंदा प्रोफट कर पाता है नो लोग लोस करते हैं नब्बे परसंट लोग लोस करते हैं और तो क्या आप इसके अंदर आना चाहते हैं जब आप आप ओके करोगे तब जाके वो ओपन होगा वना ओपन मी नहीं होगा तो सब इंडिकेशन है कि ट्रेडिंग में बहुत सारा लॉस होता है मैं आपसे एक प्रैक्टिकल बात करना चाहता हूं कि जो ट्रेडिंग में एकाउंट हेलिंग करते हैं या फिर टेप सन कॉल देते ह हैं अगर उनका प्रॉफिट हो रहा होता तो वह आपसे एकाउंट क्यों मांगते बात यह मैं को बता यहां सची अब कुछ लोग कमेंट करेंगे कि भाई या उनके पास तो दस बारा बंदे होते हैं जिनको वह बताते हैं कि यह कॉल बाय कर लो वह अपना ट्रेड करते ही क बंदों को सेल दे गई तो एक लाख रुपे वह बंदा उनको दे रहा है अगर वही बंदा जो उनको पैसे दे रहा है वह उनका कैपिटल का अर्रेंज्मेंट करवा के उनको बताये कि भाई यह कॉल बाय कर लेना आपका इसमें प्रॉफिट हो जाएगा जैसे कि वह आप स सबसे ही यह काम करवाएं तो उसको यहाँ पर देना नहीं पड़ेगा उसको वहां से मिल जाएगा तो वहां पर उसका और बेनिफिट है तो आप लोग क्यों नहीं समझते हैं कि अपना एकाउंट को हैंडल करेगा ना कि आपके एकाउंट को सब कुछ अपना ही देहना को एडवाइस करना शुरू किया पहले लोग अपना ही देखते हैं संगसार में कोई नहीं है जो का हाथ पकड़कर ट्रेडिंग सिखाएगा यह बहुत बड़े लेविल पर इसका जिकर किया है अब भी कर रहा हूं इस पर कोई ठोस नियम कोई नहीं आया है इसलिए इसके अं है आप भी ऐसा प्रफिट कर सकते हैं अगर आप हमाई साथ जोइन होते हैं तो इनके पास रोज के 5-10 बंदे फज जाते हैं और महीने के ऐसे ही 200-300 लोग हो जाते हैं काम सिर्फ एक की वहिया सबके एकाउंट ले लो आदो के एकाउंट में कॉल बाय कर लो और आदो के एक कैपिटल और एड कर दो लोस हुआ कोई बात नहीं हम आपका कल कैपिटल कवर कर देंगे तो जो लोग मान जाते हैं मिचारे वह एड कर देते हैं और जो नहीं मानते उनको ब्लोग मार देते हैं कि भढ़ में जाओ हमें नहीं पता तुम कोन हो ठीक फिर नेस्ट डेव ही कह हो सकता है दो तिन प्रोफिट हो सकता है तीसरी दिन आपका कैपिटल पूरा जीरो करके आपके हाथ में दे दिया जाएगा तो ऐसे करके काम करते हैं मेना मकसर स्रिफ यही है कि मैं आप सब तक यह जनकारी अच्छे से पहुचा पाऊं इसलिए मैं ऐसे जो फेमस नाम होते और एकाउ हेलिंग के वालों के उपपर आपको व्रोफिशा नहीं करना चाहिए अगर आपकी नजन में कोई टिपसन कॉल और एकाउ हेलिंगवाला है जो कि प्रोफिटेवल है – और जिसको यह बहुं भूरी लग रही हो कि मैं कहह रहा हूँ है कि कोई भी प्रोफिट नही है तो आप इसको Zhouine전 कर सकते हैं पर मैं आपको लिख के दे रहा हूँ कि कोई भी Account handling वाल बंदा अपना खुद का profit नहीं कर पारा इस लिए वो आपका account ले रहा है कोईवी टिप शन्कॉल वाला अपना profit नहीं बनता है तो आप मुझे से पुछिए और इन तीनग में के दौरान में कोई question बनता Hey आप मुझे से पूछिए आपको केवल जाना है और पूछना है मैं ऐसे पुछने का कोई पैसा नहीं है मैं एक बार को रिप्लाई थोड़ लेट कर सकता हूं पर मैं करूंगा ज़रूर वो भी एतना फ्री और कोष्ट इतना बड़ा दिल होने की वज़े किया है वज़े यह है कि जब मैंने खुछ ट्रेडिंग सीखी थी तो मैंने को अपन तो मुझे अपने टाइम पर कोई ऐसा जो आतल बूभल ऊष्ट बंदा नहीं मिल पाया जो की एक प्लाई कर पाए और चिशन माउंगा है सो अरुन जो पर कोष्ट बेता है निया सब चना परकोष्ट मैं बहुत साली कोष्ट हुआ करते थे फिर भी मैं पैसे पेग गलता था तो वह मुशल दोर कि या तो मैं किस इसलिए आप मुझे से कभी भी कुछ भी पूच सकते हैं, फिर से रिपीड कर रहा हूं, रिप्लाई एदम से तो खेंड नहीं आपाएगा, क्योंकि मैं अपने काम भी रहते हैं, पर फिर भी जब भी मैं को टाइम मिलेगा, मैं आपका रिप्लाई जरू करूँगा, और जो